यह पेपर रीट के मकसद से तैयार किया है, सी टेट का है। तो चलिए हम शुरू करते हैं, प्रश्न किस तरह से आए। वन विहार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? यह धौलपुर में। शूरसेन वन्यजीव अभ्यारण्य बारां में। बंद बारेठा वन्यजीव अभ्यारण्य भरतपुर में है। केसरबाग वन्यजीव अभ्यारण्य धौलपुर में। जरगा जरगा इनको पहाड़ियों को, अरावली पर्वतमाला की पहाड़ियों को घटते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है। तो जरगा पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? जरगा पहाड़ी की ऊंचाई है 1431 मीटर और ये उदयपुर राजसमंद में है। रघुनाथगढ़, रघुनाथगढ़ ये सीकर में है और इसकी ऊंचाई 1055 मीटर। सज्जनगढ़, सज्जनगढ़ चोटी की ऊंचाई है 938 मीटर, ये भी उदयपुर में है। लीलगढ़, लीलगढ़ भी उदयपुर में है, यानी मारवाड़ में है, सॉरी मेवाड़ में है और इसकी ऊंचाई है 874 मीटर। गुरुद्वारा बुद्ध जोहड़ कहाँ पर है? तो गुरुद्वारा बुद्ध जोहड़ श्री गंगानगर जिले में। गुरुद्वारा बुद्ध जोहड़ कहाँ पे स्थित है? श्री गंगानगर जिले में। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या है? तेज और अधिक समावेशी का विकास करना। कृपाल सिंह किससे संबंधित है? ब्लू पोट्री से संबंधित है, जयपुर में है ब्लू पोट्री। राजस्थान का एकमात्र उल्कापिंड प्रकार के क्रेटर एम आई सी कहाँ पर है? रामगढ़ बारां में है। खातौली का युद्ध कब हुआ था? 1517 ईस्वी में। खानवा का युद्ध कब हुआ? 1517 ईस्वी में। हरमाड़ा का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। सामेल का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में। Industrial park rating system I P R S report 2.0 कितने पार्क लीडर हैं? तो कितने पार्क लीडर बनाए गए हैं? इसमें है सत्रह पार्क। राजस्थान महाअधिवक्ता कार्यालय अस्तित्व में आया, कब आया था? राजस्थान अधिवक्ता कार्यालय ये 1956 में राजस्थान पुनर्गठन के दौरान आया था।
तो राजस्थान महाअधिवक्ता कार्यालय अस्तित्व में कब आया? 1956 में राजस्थान का पुनर्गठन हुआ तब। प्रथम अधिवक्ता कौन था राजस्थान का? तो वो था जीसी कास, कासलीवाल। राजस्थान शब्दकोश के रचनाकार कौन थे? सीताराम लालस। कवि व चित्रकार नागरीदास। कवि व चित्रकार थे जिसको नागरीदास के नाम से भी जाना था, जाना जाता था। तो ये थे राजा जसवंत सिंह। राजा जसवंत सिंह को नागरीदास के नाम से भी जाना जाता है और ये किशनगढ़ चित्र शैली से संबंधित है। किशनगढ़ चित्र शैली अजमेर की है। भील लड़कियाँ, भील लड़कियों के विवाह के समय दीवार पर लोक देवी का चित्र बनाया जाता था। उस लोक देवी का नाम क्या है? तो भरड़ी माता, भराड़ी माता। राजस्थान में जनाधार अधिनियम प्रभावी हुआ। तो जनाधार अधिनियम चालू हुआ था दिसंबर से हुआ था 18 दिसंबर 2019 से और 1 अप्रैल 2022 से इसके कार्ड को मान्यता दी गई। राजस्थान में पहली हस्तशिल्प नीति जारी हुई थी 2022 में। राजस्थान में विधानसभा का सदस्य रहे बिना कोई व्यक्ति छः माह तक मंत्री पद पर रह सकता है। राजस्थान में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या पचास होती है। प्रश्न है, पवनों की दिशा के समांतर बनने वाला बालू का स्तूप है तो वो है सीप। और जो पवनों की दिशा के समांतर नहीं बनते हैं वो पैराबोलिक, बरखाना और अनुप्रस्थ। सीप। बादला, बादला कहाँ का प्रसिद्ध है? जोधपुर का। नमदा, नमदा टोंक के प्रसिद्ध है। पाव रजाई कहाँ की है? जयपुर की। खेसला, खेसला कहाँ के हैं? लेटा के। Rajasthan state chemical works company कहाँ पे है? डिडवाना में। हाईटेक ग्लास फैक्ट्री कहाँ पे है? जोधपुर में। सॉरी, हाईटेक ग्लास फैक्ट्री है धौलपुर में। मेवाड़ शुगर मिल कहाँ पे है? तो ये है भोपाल सागर में। जेके सीमेंट, जेके सीमेंट कहाँ का है? निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़। यूनानी शासक मीनाडर की मुद्रा किस पुरातत्व विभाग में मिली थी, यानी किस पुरातत्व स्थल पर मिली थी? तो बैराठ, जयपुर में मिली थी, बैराठ में।
अधिकतम आरक्षित वन क्षेत्र कहाँ पे है? उदयपुर ज़िले में। राजस्थान महिला परिषद उन्नीस सौ सैंतालीस ये उदयपुर में है और इसकी स्थापना किसने की थी? शांता त्रिवेदी द्वारा की गई थी इसकी स्थापना। महिला परिषद उन्नीस सौ सैंतालीस, राजस्थान महिला परिषद। मुगल अधीनता स्वीकार नहीं करने वाला शासक कौन था? तो मेवाड़ का, सॉरी, मारवाड़ का शासक था रावचंद्र राव चंद्रसेन। राजस्थान राजकीय, सॉरी, राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट के रचनाकार कौन थे? राम सिंह। तो महा, महाराजा सवाई राम सिंह सेकंड थे। अटल सेवा केंद्र का नया नाम क्या है? राजीव गांधी सेवा केंद्र। देवी नारायण देव नारायण जी की फड़को बांधते समय कौन से वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? जंतर का। भारतीय संविधान की राज्य सूची कर में किसको शामिल किया गया है? तो लग्जरी कर, मनोरंजन कर को। सरसों उत्पादक जिले हैं सवाई माधोपुर और करौली। अध्यारोपित नहीं है, ऐसी कौन सी नदी है जो अध्यारोपित नहीं है? तो बनास नदी। इजलास खास का गठन किसने किया था? इजलास खास का गठन किया था महाराणा सज्जन सिंह ने। निर्माण किया था महाराणा सज्जन सिंह ने। इजलास खास के निर्माता कौन है? महाराजा सज्जन सिंह। प्लेनेट डी की यात्रा सूची में सोलह most romantic city on earth, यानी कि पृथ्वी पर ऐसे सोलह स्थान हैं जिनको प्लेनेट डी में शामिल किया गया है। और 2022 में राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जिसको शामिल किया गया है? तो वो है उदयपुर जिले को। जालौर, सीकर, नागौर, झुंझुनू की जलवायु कैसी है? तो इसकी एस एच है, यानी बी एस एच डब्ल्यू कॉपेन के अनुसार। 2011 जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति का जिले की कुल जनसंख्या से कम प्रतिशत है, यानी जिले में जितनी जनसंख्या है उससे बहुत कम प्रतिशत है, तो वह बीकानेर और नागौर जिले की। राजस्थान में दूल्हा बारात ले जाता है और पीछे से महिलाएं खेल करते, उस खेल का नाम क्या है? तो उसको कहते हैं खोड़िया या टूटिया कहते हैं। जल जीवन योजना के लिए केंद्र और राज्य सरकार का कितना कितना योगदान है? तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट योगदान है इसमें। राजस्थान विधायक क्षेत्र विकास योजना 2022 में विधायक क्षेत्र के लिए कितना करोड़ रुपए मंजूर किया गया है? तो इसके लिए पाँच करोड़ रुपए। राष्ट्रपति शासन कब लागू होता है? तो अनुच्छेद तीन पाँच दो यानी तीन सौ बावन में लागू होता है। और राजस्थान में चार बार, कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगा है? तो चार बार लगा है तीन सौ बावन में। लिफ्ट नहर के विषय में बताना है तो जय नारायण व्यास लिफ्ट कहाँ पे है? तो जय नारायण लेकर के जाते लिफ्ट नहर को जोधपुर से जैसलमेर ले जाते हैं। कुंवर सेन ये श्री गंगानगर से बीकानेर लेकर आते हैं। डॉक्टर करणी ये बीकानेर से जोधपुर लाते हैं और कुंभाराम ये हनुमानगढ़ से चूरू ले जाते हैं। पीली क्रांति किससे संबंधित है? तो तिल उद्योग से संबंधित है। हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय है जयपुर जिले में। जयदयाल सोनी और चेतराम किस ख्याल से संबंधित है? तो तुरंग तुर्रा कलंगी ख्याल से संबंधित है। गेहूं व दलहन पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन राजस्थान में कब शुरू हुआ था? 2007-8 में। अल्फिसोल मृदा पाई जाती है। अल्फिसोल मृदा पाई जाती है दौसा और अलवर जिले में, जयपुर दौसा अलवर जिले में। फतुहात ए आलमगिरी के लेखक कौन है? तो ये नागर है, ईश्वरदास नागर। बेगती गांव फलोदी किसके लिए जाना जाता है? कौन से लोक देवता का स्थान है? तो हड़बूजी, हड़बूजी रामदेव जी के मौसेरे भाई। मेवात अलवर में जन्म कौन से संत का हुआ था? अलवर मेवात अलवर में कौन से संत का जन्म हुआ था? तो लालदास जी का हुआ था। मेवात अलवर में जन्म किस संत का हुआ था? तो लालदास जी का हुआ था। कैप्टिव एनिमल स्पॉन्सरशिप स्कीम का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है पक्षी पक्षियों को गोद लेना जन साधारण द्वारा, पक्षीशालाओं के पक्षियों को आमजन द्वारा गोद लेना। गोविंद गोविंद ने कौन सी रचना की थी? गोविंद ने रचना की थी द्वारदीपक की। नाथा नाथा ने किसकी की थी? वस्तु नाथा ने की थी वस्तु मंजरी की। मंडन ने किसकी रचना की थी? तो यह देव देवमूर्ति प्रकरण की। कुंभा ने किसकी रचना की थी? संगीत राज की। खेड़ा किसान आंदोलन किसने किया था? महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने नेतृत्व किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ठाकुर कुशाल सिंह कहाँ के थे? आउवा के ठाकुर थे।
2021 में सामान्य से 60 परसेंट अधिक वर्षा कौन से ज़िले में हुई थी? राजस्थान के में। तो ये है चूरू ज़िले में। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 किसको दिया गया था? तो ये दिया गया था गौरी महेश्वरी, ये राजस्थान के थे, गौरी महेश्वरी को दिया गया था बाल पुरस्कार। चित्तौड़ दुर्ग के प्रथम द्वार पाडन पोल पर किसकी मूर्ति है? तो इस पर मूर्ति है बाघ सिंह की, रावत बाघ सिंह की। ये दूसरे, ये मेवाड़ के दूसरे साके में मारे गए थे। केसरी किया था इन्होंने, रावत बाघ सिंह यानी कर्मावती के साथ थे। जयपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? जमनालाल बजाज ने। राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस पंकज मित्तल राजस्थान के बनने से पहले जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में रियासतों को स्वतंत्रता आंदोलन में सहयोग करने का योग स्वतंत्रता आंदोलन में के लिए सहयोग दिया था? तो हरिपुरा अधिवेशन में। राज्य की आय में वृद्धि में कृषि का योगदान कितना है? अट्ठाईस अट्ठाईस पॉइंट पचासी परसेंट दो हज़ार ग्यारह से लेकर 2022 में था। तो ये थे सी टेट के, सॉरी सी ई टी के सेकंड पारी के पेपर थे, जो रीट के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और धन्यवाद।